हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे venogenic erectile dysfunction के बारे में। venogenic ed बहुत कॉमन ईडी नहीं है, पर अगर venogenic ed है तो उसका इलाज भी इजी नहीं है। इस वीडियो में जानेंगे कि venogenic ed क्या होता है, venogenic ed क्यों होता है और venogenic ed के अंदर हमारे पास क्या क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस है। तो मेरे वीडियो को सुनिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Vijayant Govinda Gupta, नई दिल्ली इंडिया में एक एंड्रोलॉजिस्ट यानी पुरुष रोग विशेषज्ञ। मेरी आने वाली वीडियो में बताऊंगा आपको कि एंड्रोलॉजिस्ट क्या होता है, पर आज का जो टॉपिक है, आज का जो मुद्दा है वो है venogenic ed. नॉर्मली हमारे पेनिस में पेनिस होता है, उसके अंदर स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर दो तरह की ब्लड होते हैं। एक होता है जो ब्लड आता है, एक होता है जो ब्लड जाता है। तो एक आर्टरी होती है जिसको बोलते हैं पेनाइल आर्टरी, जो बेसिकली ब्लड को लेके आती है। जब आपको उत्तेजना होती है, इरेक्शन होती है, तो जो ये ब्लड सप्लाई बढ़ती है और पेनिस के अंदर बहुत सारा ब्लड एक साथ आ जाता है। पर ये अगर ब्लड आएगा और हमारी जो पेनिस की वेन है वो उस ब्लड को ले जाएगी तो इरेक्शन कैसे होगा? तो होता क्या है कि हमारे पास जो पेनिस है उसमें एमिसरी वेन्स होती है। जो पेनाइल आर्टरी होती है वो पेनिस के अंदर होती है और जो पेनाइल वेन्स होती है वो पेनिस के बाहर होती है। तो होता क्या है कि जो आर्टरी है वो ब्लड लेके आती है और जब इरेक्शन होता है तो जो ट्यूनिका एल्बिजीनिया है, जो ट्यूनिका है लेयर, वो इन वेन्स को कट कर देती है, उनका फ्लो स्टॉप कर देती है। तो होता क्या है कि ब्लड आता तो है पर बाहर जा नहीं पाता। इस कारण से पेनिस में ब्लड इकट्ठा होने के कारण पेनिस में एक पूर्ण तनाव आता है। venogenic ed मतलब कि जो ये वॉल्व्स है या जो ये वेन्स है ये डिसफंक्शनल हो गई है, इस कारण से ये ब्लड को रोक नहीं पा रही है। और जब इरेक्शन होता है तो इरेक्शन तो पूरा है, लिंग टाइट हो जाता है, लिंग में काफ़ी ब्लड आ जाता है, पर लिंग जो है बिल्कुल सख्त तनाव में नहीं आता, क्योंकि वो ब्लड है वो लीक हो रहा है, ब्लड है वो जा रहा है। तो venogenic ed में सिम्टम्स ये होते हैं, पेशेंट्स को तीन सिम्टम होते हैं कॉमनली। पहला सिम्टम ये होता है कि हमें इरेक्शन तो आता है पर पूरा हार्डनेस नहीं है। दूसरा कॉज है venogenic ed का कि इरेक्शन आता है पर जब हम टर्न करते हैं या लेटते हैं या जब हम सेक्स करने जाते हैं तो पोजिशनल इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, या पेनिस में हमेशा एक लूजनेस रहती है। तो venogenic ed के पेशेंट्स यूजुअली बहुत हेल्दी होते हैं, बॉडी वेट ठीक होता है, ज़्यादा वजन नहीं होता, कोलेस्ट्रॉल कुछ नहीं होता, सिर्फ उनको एक ढीलापन रहता है। तो venogenic ed होता क्यों है? नॉर्मली ये जो पेनिस की वेन्स है इनके खराब होने के चार मोस्ट कॉमन कारण है। पहला है ओवर मास्टरबेशन। नॉर्मली क्या है कि जब ओवर मास्टरबेशन करते हैं तो जो पेनिस का स्ट्रक्चर है उसको ओवर मास्टरबेट करने से वो स्ट्रक्चर ढीला हो जाता है, वो ब्लड को अंदर रोक नहीं पाता। तो एक कॉज venogenic ed का है ओवर मास्टरबेशन। सेकंड है अंडर स्टिमुलेशन। कई बार क्या है कि जो पूरा ब्लड स्टॉप करने के लिए, पूरी हार्डनेस आने के लिए पेनिस को टाइम लगता है। अगर आप बिना फोर प्ले करें या बिना प्रॉपरली स्टिमुलेट हुए ही सेक्स कर रहे हैं तो आपका पेनिस कभी टाइटनेस में आएगा ही नहीं। तीसरा है वेरिकोसील। अगर वेरिकोसील है या वेरिकोज वेन्स है तो इनके अंदर वैसे ही वॉल्व्स खराब होते हैं और अगर ये कम्युनिकेट कर रहे हैं पेनिस से तो उनके अंदर भी वॉल्व्स खराब कर सकते हैं। चौथा है पेनिस फ्रैक्चर। अगर पहले कभी पेनिस फ्रैक्चर हुआ है तो पेनिस फ्रैक्चर होने के बाद जो वेन्स के अंदर जो ड्रॉपेज है, जो फ्लो रुकना है वो नहीं रुक पाता और उस फ्रैक्चर साइड से लीकेज होती रहती है। और कई होता है कंजेनाइटल या कई लोगों में वॉल्व शुरुआत से खराब होते हैं, उनका कभी नॉर्मल इरेक्शन आता ही नहीं है। तो venogenic ed डायग्नोज करने के लिए normally penile Doppler best test है। जब डॉपलर टेस्ट करते हैं तो उसमें जो एंड डायस्टोलिक वेलोसिटी है, मतलब जो बिल्कुल लास्ट में, वो जीरो होती नहीं है, कभी रिवर्स पे आती नहीं है, मतलब ब्लड कभी रुकता ही नहीं है, हमेशा ब्लड का लीकेज बना रहता है। तो अगर पेनाइल डॉपलर पे वीनस लीक है, वीनस डॉपलर पे वीनस लीक है, तो उसका मतलब venogenic ed है और venogenic ed का ट्रीटमेंट भी बड़ा ही डिफरेंट है। सबसे पहले हमें कंफर्म करना ज़रूरी है कि कोई ऐसी कोई मोटी वेन तो नहीं है जो ड्रेन कर रही हो, जो सारा ब्लड लेके जाती हो। उसके लिए एक टेस्ट होता है MR venography या C2 venography, देखने के लिए कि जो वेन है कोई ऐसी वेन तो नहीं है पेल्विस में जो सारा का सारा ब्लड लीक कर रही हो। अगर ऐसी कोई वेन है तो उस वेन को ब्लॉक करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हमारे पास वीनस ईडी के क्या क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस है। तो वीनस ईडी के हमारे पास 5 ट्रीटमेंट ऑप्शंस है। पहला ट्रीटमेंट है कि हम ब्लड फ्लो को इतना बढ़ा दें कि वेन ले भी जाए तो भी पीछे ब्लड बच जाए, तो उस केस में हम लोग PD5 inhibitors जैसे टडालाफिल या वायरा का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा है PRP therapy. PRP therapy मतलब पी शॉट, जिसमें हम अगर पेनिस में लगाए तो वो पेनिस में ग्रोथ हार्मोन्स बनाकर हमारे पेनिस में जो वेन्स है उनके वॉल्व्स को रिपेयर करने में हेल्प करती है। तो पी शॉट का भी venogenic ed में अच्छा रोल है। तीसरा है कॉक रिंग्स या पेनिस के बेस पे बांधे गए रिंग्स जो कि पेनिस के अंदर ब्लड फ्लो को हेल्प करती है। तो वीनस जो पंप्स होते हैं, पंप विद कॉक रिंग्स भी वीनस ईडी में हेल्प करते हैं, पर ये मोस्टली ओल्डर पेशेंट्स में हेल्पफुल है। फिफ्थ होता है वीनस स्ट्रिपिंग, मतलब पेनिस में जो भी वेन्स है बाहर की उन वेन्स को बांध दिया जाए, लीक वाली वेन्स को बांध दिया जाए, सारी वेन्स को स्ट्रिप करके जो बेस when है उसी को छोड़ दिया जाए ताकि लीकेज ही खत्म हो जाए। जब वेन्स नहीं बचेगी तो लीकेज खत्म हो जाएगी। मेरे पास वीनस स्ट्रिपिंग महीने में 4 से 5 होती है, रिजल्ट्स यूजली अच्छे होते हैं, पेशेंट्स 4 से 5-6 साल तक बहुत अच्छा रहते हैं। तो वीनस स्ट्रिपिंग में कई बार क्या है, फिर से वेन बन जाती है, फेलियर चांसेस होते हैं 3-4 साल बाद, तो फिर से वीनस स्ट्रिपिंग करनी पड़ सकती है। और फाइनल सोल्यूशन है, अगर सपोज सब कुछ कर चुके हैं, 4-5 बार सर्जरी हो चुकी है, पी शॉट काम नहीं कर रहा, सर्जरी काम नहीं कर रही, तो पिनाइल इम्प्लांट। तो पिनाइल इम्प्लांट venogenic ed का फाइनल टॉप सोल्यूशन है जिसमें पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाता है। मेरी पिनाइल इम्प्लांट पे, वीनस स्ट्रिपिंग पे बहुत सारी वीडियोस है, उनको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूट्यूब अपने आप आपको बताएगा कौन सी कौन सी वीडियोस देखनी है। मेरे इस वीडियो को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। मैं आपको वीनस ईडी या इरेक्टाइल डिसफंक्शन के बारे में लेटेस्ट ट्रीटमेंट जानकारी आगे प्रोवाइड करता रहूँगा। मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you so much. नमस्ते।